कोरोना वायरस का प्रकोप अभी भी कम होने का नाम नहीं ले रहा। हालांकि अन्य देशों के मुकाबले भारत में हालात काफ़ी काबू में हैं, जिसका श्रेय सरकार का समय पर lockdown लगाना है। गौरतलब है कि देश में 25 मार्च से lockdown लगा हुआ है और इसके खुलने की तारीख 3 मई है। लेकिन कई हिस्सों में अभी भी हालात ऐसे हैं जहां कोरोना पर काबू नहीं पाया गया है। ऐसे में सोमवार को प्रधानमंत्री मोदी ने सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों से वीडियो काॅन्फ्रेंसिंग के जरिए बात की, जिसमें PM Modi ने lockdown खोलने को लेकर चर्चा की। यहां उन्होंने कहा कि राज्य सरकार अपनी नीति तय करे और किस तरह lockdown को खोला जाए। इस बैठक में PM Modi ने फैसला लिया कि जिन राज्यों में कोरोना के ज़्यादा मामले सामने आ रहे हैं वहां lockdown जारी रहेगा। जिन राज्यों में केस कम हैं वहां जिलेवार राहत दी जाएगी। अर्थव्यवस्था को लेकर PM Modi ने कहा कि अर्थव्यवस्था को लेकर टेंशन न लें, हमारी अर्थव्यवस्था अच्छी है। इस बैठक में कई राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने lockdown को आगे बढ़ाने की मांग की है। तो वहीं राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा कि lockdown पर राज्यों को अपने हिसाब से खोलने की अनुमति दी जाए। वहीं इस दौरान बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कोटा में फंसे हुए बच्चों का मुद्दा उठाया। नीतीश कुमार ने मांग करते हुए कहा कि बच्चों को लाने के लिए एक नीति बननी चाहिए। कई राज्य लगातार बच्चों को वापस बुला रहे हैं। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.